नमस्कार, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel SKY Educom पर। हम लोग इंडस वैली सिविलाइजेशन पढ़ रहे हैं और उसके अंतर्गत आज हम लोग बात करेंगे भाग तीन की। मैंने पूरे टॉपिक को तीन भागों में बांटा, आज हम लोग उसके अंतिम भाग की ओर है। आज के टॉपिक में हम लोग क्या पढ़ेंगे आइए देखते हैं। सबसे पहले हम लोग जो इसकी विशेषताएं हैं उन पर एक दृष्टि डालेंगे। तो नगर नियोजन की बात करेंगे कि नगरीय सभ्यता है, जैसा हम सभी जानते हैं इंडस वैली सिविलाइजेशन, तो कैसा नगर नियोजन था, सड़कें कैसी थीं, दरवाजे कहाँ खुलते थे, नालियाँ कैसी बनी होती थीं, इन सब के बारे में जानेंगे। सबसे बड़ा स्थल क्या था, अन्नागार, मोहनजोदड़ो से प्राप्त स्नानागार, ये सब पढ़ेंगे। सामाजिक जीवन कैसा था वहाँ, रहन सहन कैसा था लोगों का। उसके अलावा धार्मिक जीवन की बात करेंगे तो मूर्ति पूजा का प्रचलन था ऑब्वियसली समाज में। पशुपतिनाथ की मूर्ति वह जो है मोहर पर आकृति मिली है वहाँ से, और उर्वरा की देवी, तो मातृ सत्तात्मक समाज रहा। राजनीतिक जीवन में हम लोग बात करेंगे जो वहाँ की राजनीतिक जीवन था, यानी कि अगर वै, वैदिक कल्चर की हम लोग बात करें, वहाँ से हमें साक्ष्य मिलते हैं कि चार वर्ग थे, ब्राह्मण, क्षत्रिय, वैश्य और शूद्र, लेकिन यहाँ पर ऐसा कुछ प्रमाण नहीं मिला है। पशुपालन की बात करें तो ये बहुत अच्छे से परिचित थे, बंदर से, बिल्ली से, है ना, गधे से, घोड़े से आदि जानवरों से ये परिचित थे। मापतौल की भी हम लोग बात करेंगे तो मापतौल में ये सोलह के गुड़ज में ये लोग नापते थे। शिल्प और तकनीकी की बात करेंगे जो मोहनजोदड़ो से प्राप्त है, कांसे की नर्तकी की मूर्ति उत्कृष्ट नमूना है यहाँ पर। मोहरें बताएंगे, सैल खड़ी की मोहरें बनती थी। व्यापार की बात करेंगे तो ये मेसोपोटामिया से इनका व्यापार होता था। प्रतिमाओं की मैंने अभी बात करी है जो मोहर थी, उसके अलावा जो नर्तकी की मूर्ति थी, पुजारी की मूर्ति थी, कांसे का इक्का है, तो ऐसी बहुत सारी प्रतिमाएं वहाँ से मिली। लिपि की बात करेंगे तो लिपि के बारे में सबसे पहले विचार जो व्यक्त किया था अलेक्जेंडर कनिंघम ने, सबसे पहले बताया कि भैया ये ब्राह्मी लिपि संबंधित है। हालांकि बाद में से पढ़ने का प्रयास हुआ, बट अभी भी पूरी तरह से लिपि को डिकोड नहीं किया गया है। और फिर अंत में बात करेंगे हम लोग इस सभ्यता के पतन के कारण की। तो आइए सबसे पहले देखते हैं नगर नियोजन। अमूमन अगर आप देखेंगे तो जो सिंधु घाटी सभ्यता के स्थल थे वो प्रमुख तौर से दो हिस्सों में बटे हुए थे, एक पश्चिमी और एक पूर्वी हिस्सा। एक में दुर्ग बना होता था और एक में निचला शहर हुआ करता था। सिंधु घाटी सभ्यता में जो देखेंगे आप तो कई घरों में ऐसे भी साक्ष्य मिले कि उनमें उनके पर्सनल कुएं हुआ करते थे, यानी कि हर घर में एक कुआं हुआ करता था। ये जो आप चित्र यहाँ पर देख रहे हैं ये विशाल स्नानागार है जो कि मोहनजोदड़ो से प्राप्त हुआ। तो बात करेंगे हम लोग सिंधु घाटी सभ्यता के नगर नियोजन की। तो जैसा कि आप जानते हैं कि ये जो सभ्यता है ये एक नगरीय सभ्यता थी, और जो कि वैदिक सभ्यता है ये ग्रामीण सभ्यता थी, ये नगरीय सभ्यता। सबसे प्रभावशाली विशेषता उसकी नगर योजना और जल निकासी की प्रणाली, दो चीज बहुत महत्वपूर्ण थी इसमें। इसमें पूरब और पश्चिम दिशा में दो टीले मिलते हैं, जैसा मैंने अभी बताया आपको। पूरब दिशा के टीले में जो है आम लोग रहते थे, और जो पश्चिम दिशा का टीला होता था उसे दुर्ग टीला भी कहा जाता था। मोहनजोदड़ो में जो पश्चिम दिशा का टीला है उसको स्तूप टीला भी कहा जाता है, क्योंकि कुषाणों के टाइम पर वहां पर एक स्तूप का निर्माण किया गया था।
जो समाज के वशिष्ठ लोग होते थे, आला दर्जे के लोग होते थे, वो ऊपरी टीले पर रहते थे। तो लेकिन अगर धौलावीरा की बात करें तो इस साइड से यहाँ पर दो टीले नहीं, यहाँ पर तीन टीले मिले, एक मध्य टीला और मिला है। कालीबंगा में नगर और दुर्ग अलग अलग इनकी जो है बाउंड्री बनाई गई थी, नगर की और दुर्ग की बाउंड्री अलग अलग थी। चन्हूदड़ों में किसी दुर्ग का अस्तित्व नहीं मिला है और कोटदीजी और आमरी में नगर की किलेबंदी नहीं की गई है, यानी कि इन दो स्थलों पर नगर में कोई बाउंड्री उपलब्ध नहीं थी। मकानों की अगर बात करें तो दो मंजिला होते थे इनके मकान, और जो नगर नियोजन था ग्रिड पद्धति पर होता था, उस तरह से सड़कें हुआ करती थी, आपस में नब्बे डिग्री पर ये काटती थी सड़कें। सड़क के दोनों किनारों पर पक्की नालियां बनाई जाती थी, यानी कि वहां पर पक्की ईंटों का प्रयोग होता था। और मकान की जो खिड़कियां थी या दरवाजे थे वो सड़क के हमेशा अपोजिट डायरेक्शन में खुलते थे, यानी कि जैसे कि ये सड़क है और यहाँ पर ये कोई मकान है, पीछे भी एक गली थी, तो दरवाजे इस दिशा में खुलते थे, मुख्य सड़क पर नहीं खुला करते थे। लेकिन एक जगह से ऐसा एविडेंस मिला है लोथल से, जहां पर मकान का जो दरवाजा है वो सड़क की ओर खुल रहा है, केवल लोथल से ऐसा साक्ष्य मिले हैं। घर में कई कमरे होते थे, रसोई घर, स्नानागार, बीच में आंगन की व्यवस्था थी। और कालीबंगा की बात करें विशेष तौर से, उसमें अनेक घरों में अपने अपने कुएं पाए गए हैं कालीबंगा, और मोहनजोदड़ो में भी घरों में कुएं पाए गए हैं। कालीबंगा रंगपुर में नगर कच्ची ईंटों के बने होते थे, लेकिन नालियां पक्की ईंटों की होती थी, स्नानागार जो है पक्की ईंटों के होते थे। ईंटें अगर देखें, ईंटों की बात करें तो ज़्यादातर ईंटें जो हैं वो आयताकार थीं, लेकिन चन्हूदड़ों से वक्राकार ईंटें भी प्राप्त हुई हैं। चन्हूदड़ो जो साइट है वहां से वक्राकार ईंटें प्राप्त हुई। लंबाई चौड़ाई मोटाई का अनुपात अगर देखें तो चार दो एक के अनुपात में थी ईंटें। नॉर्मल जो साइज है ईंटों का, वो साइज वहां से जो मिला है वो दस दशमलव दो पाँच इंटू फाइव पॉइंट जीरो और टू पॉइंट टू फाइव ये इंच में ये साइज वहां से मिला है। सबसे बड़ी ईंट कहाँ से मिली है? सबसे बड़ी ईंट मिली है मोहनजोदड़ो से, और इसका साइज है 51 into twenty six point two seven into six point three five centimetre. सबसे महत्वपूर्ण सार्वजनिक स्थल की अगर हम लोग बात करें तो वो था विशाल स्नानागार मोहनजोदड़ो, जो कि सबसे महत्वपूर्ण स्थल है, ग्यारह दशमलव आठ आठ, सात दशमलव जीरो एक, दो दशमलव तीन चार मीटर के डायमेंशन में। जॉन मार्शल ने इसको विश्व का आश्चर्यजनक निर्माण बताया है। किसको? विशाल स्नानागार। इससे ही पता चलता है वहां पर जल पूजा के भी साक्ष्य थे। मोहनजोदड़ो से एक विशाल अन्नागार मिला है, तो सबसे बड़ा स्थल अगर कहेंगे तो वो है अन्नागार। हड़प्पा की अगर बात करें तो वहां से छह बड़े बड़े अन्नागार प्राप्त हुए वहां से। एकमात्र स्टेडियम जो मिला है वो आपको मिला है धौलावीरा से, खेलने का मैदान वहां पर मिला, एकमात्र जगह है वो है धौलावीरा। सड़कों की बात कर लेते तो जैसा मैंने कहा कि दो तरह की सड़कें थी, पहली मुख्य सड़क, दूसरी जो गलियों की सड़कें थी। तो मुख्य सड़क होती थी लगभग दस मीटर चौड़ी और गलियों की सड़क तीन से चार मीटर चौड़ी होती थी, यहीं पर दरवाजे खुलते थे या खिड़कियाँ इसी दिशा में खुलती थी। अमूमन माना यह जाता है कि धूल से बचने के लिए ऐसा करते थे, क्योंकि मुख्य सड़क पर यातायात रहता था तो वो पीछे दरवाजे खुलते थे हमेशा इनके, तो ऐसा ये माना जाता है। घर में निकासी के लिए नालियां बनाई गई थी, छोटी छोटी नालियां बड़ी नालियों में मिलती थी जो कि सड़क की नालियां थी, और नालियों के बीच में हौज बनाए जाते थे, इनकी समय समय पर सफाई होती थी। धौलावीरा में लेकिन लकड़ी की नालियों के प्रमाण मिले हैं कि वहां पर लकड़ी का प्रयोग हुआ था पक्की ईंटों के स्थान पर। सिंधु घाटी सभ्यता के लोग शौचालय का भी प्रयोग करते थे। देखिए कितनी एडवांस कल्चर थी ये, शौचालय का प्रयोग ये लोग करते थे। सिंधु घाटी सभ्यता से सामूहिक सभागार, सामूहिक स्नानागार के साक्ष्य भी प्राप्त हुए। ये तो बात थी नगर नियोजन की। अब हम लोग बात करेंगे वहां के सामाजिक जीवन की। अमूमन जो इतिहासकार हैं या जो विद्वान लोग हैं तो उनका मानना यह है कि वहां पर वर्ण व्यवस्था के प्रमाण नहीं प्राप्त हुए हैं। तो उन्होंने क्या किया, मोटा माटी तीन हिस्से बांट दिए उन्होंने पूरी सोसाइटी के। एक था विशिष्ट वर्ग, यानी कि बहुत ही उच्च पद पर रहने वाला वर्ग, ताकतवर वर्ग। एक था सामान्य वर्ग और एक था उनसे कमजोर यानी कि निर्बल वर्ग। ऐसा भी कहा जाता है यहाँ पर भी दास प्रथा के साक्ष्य प्राप्त हुए हैं। तो समाज कैसा था? समाज था मातृ सत्तात्मक। सती प्रथा, पर्दा प्रथा जैसी बुराइयां नहीं थी। ये इसलिए भी कहा जा रहा है क्योंकि मातृ देवी की पूजा करते थे। लेकिन जो शवाधान मिले, जो शवों को दफनाया गया, वहां से युगल शवाधान मिले हैं। तो इसलिए विद्वानों का मानना यह है कि वहां महिला पुरुष दोनों दफनाए गए, तो पति की मृत्यु के समय महिला को दफनाया गया होगा। तो ये मानते हैं कि वहां पर सती प्रथा के भी एविडेंस हैं। सिंधु सभ्यता के लोग कैसे थे? युद्ध प्रिय कम थे, शांत प्रिय अधिक थे। तो युद्ध प्रिय नहीं थे, ज्यादा लड़ाकू बर्बर प्रजाति के नहीं थे। समाज की इकाई परंपरागत तौर पर देखें तो परिवार थी, तो सबसे छोटा जो इकाई समाज की थी वो थी परिवार। स्त्री और पुरुष दोनों आभूषण पहनते, तो यहाँ से देखिए सोने के आभूषण भी मिले हैं, कांसे के भी मिले हैं, चांदी भी यहाँ से प्राप्त हुई है सिंधु घाटी सभ्यता से। तो स्त्री पुरुष दोनों आभूषण पहनते थे। चन्हूदड़ों की बात करें तो यहाँ से काजल, लिपस्टिक, पाउडर, ये सब पूरा मेकअप का सामान यहाँ से प्राप्त हुआ चन्हूदड़ों से। मनोरंजन के लिए लोग शिकार करते थे, नृत्य करते थे, पासों का खेल, पशुओं की लड़ाई, इस तरह की चीजें ये करते थे अपने एंटरटेनमेंट के लिए। शाकाहारी और मांसाहारी दोनों तरह के थे ये लोग। खाने में अगर बात करें तो यहाँ पर देखिए गेहूं, जौ, मटर, तिल, सरसों, खजूर, तरबूज, गाय, सुअर, बकरी और मछली का मांस प्रयोग करते थे। तो जैसा कहा कि शाकाहारी मांसाहारी दोनों ही थे। सूती और ऊनी वस्त्र यहाँ पर पहने जाते थे। तो ये तो व्यवस्था थी सामाजिक, जिसमें अब हम लोग बात करेंगे कि जो अंतिम संस्कार करने की जो प्रक्रिया थी वो क्या थी। देखिए शवों की अंत्येष्टि तीन तरह से करते थे लोग। पहला था पूर्ण समाधिकरण, इसे पूर्ण समाधान भी, शवाधान भी आप बोल सकते हैं। आंशिक समाधिकरण और दाह संस्कार। पूर्ण में क्या होता था कि जो पूरा जो शव है, संपूर्ण शव है, वो भूमि में दफना देते थे, उसे कहते थे पूर्ण समाधिकरण। आंशिक में होता था कि पशु पक्षियों के खाने के बाद जो शेष शरीर का जो भी हिस्सा बचता था, हड्डियां वगैरह, तो उनको दफनाते थे, इसे बोलते हैं आंशिक समाधि। ये पारसी कम्युनिटी में भी यही प्रथा चलती है, पारसी कम्युनिटी में।
दाह संस्कार क्या, ये जो हिंदू रीति रिवाज है उसके अंतर्गत दाह संस्कार वैदिक कल्चर में, तो शव को पूरी तरह जब जलाते थे उसके बाद जो भस्म भस्मावेश बन जाता था, जो राख बचती थी, तो उसमें से कुछ हड्डियों को कलेक्ट करके एक मिट्टी के पात्र में रखकर ये लोग दफनाते थे। अमूमन अगर पूछा जाए तो जो दफनाने का इनका डायरेक्शन रहता था वो उत्तर से दक्षिण दिशा में ये लोग दफनाते थे, लेकिन कुछ जगह पर जो है अलग अलग डायरेक्शन भी यहाँ पर आपको मिलेंगे। हड़प्पा और कालीबंगा में दक्षिण से उत्तर की दिशा में दफनाया गया है, रोपड़ में पश्चिम से लेकर पूरब के डायरेक्शन में, और लोथल में पूरब से पश्चिम। तो अलग अलग स्थानों पर अलग अलग डायरेक्शन भी हैं शवों को दफनाने के। कालीबंगा में एक और लोथल से तीन युगल समाधान मिले, जैसा मैंने कहा था कि सती प्रथा के एविडेंस के तौर पर लोग इसे देखते हैं। रोपड़ में मालिक के साथ कुत्ते को दफनाने के प्रमाण मिले, जो कि आपको बुर्ज होम से भी, प्राक ऐतिहासिक काल के समय में बुर्ज होम से भी ऐसे प्रमाण मिलते हैं। लोथल में मृतक के साथ बकरे को दफनाने के प्रमाण मिले, तो एक जगह से कुत्ते को दफनाया, एक जगह से बकरे को दफनाया गया। तो ये तो सामाजिक स्थिति थी। अब बात करेंगे धार्मिक जीवन कैसा था। जैसा जानते हैं कि समाज जो था वो मातृ सत्तात्मक था, तो मातृ देवी की उपासना होती, तो कई जगह से जो है मातृ देवी की वहां पर मूर्तियां भी प्राप्त हुई हैं। एक मोहर पर तो तीन मुख वाले योगी की पद्मासन की मुद्रा में बैठने का चित्र अंकित है। मोहर पर योगी के सर पर जो है तीन सींग है और बाईं ओर एक गेंडा और भैंसा है, दाईं ओर हाथी है और एक व्याघ्र है और नीचे क्या हिरण है। मार्शल ने इस योगी को आद्य शिव कहा, तो जो पशुपतिनाथ हम लोग बोलते हैं, आद्य शिव मार्शल ने संज्ञा दी। हड़प्पा से पक्की ईंटों की स्त्री की मूर्तियां बड़ी संख्या मिली, सबसे ज्यादा स्त्रियों की मूर्तियां बड़ी संख्या में हड़प्पा से प्राप्त हुई हैं। एक मूर्ति में स्त्री के गर्भ से निकलता एक पौधा दिखाया गया, इसको ये माना गया कि ये उर्वरा उर्वरा की देवी है, यानी कि भूमि है, भूमि की पूजा करते थे। सिंधु सभ्यता के लोग वृक्ष की भी पूजा करते थे। कैसे पता चला? एक मोहर पर पीपल की डालों के बीच विराजमान देवता का चित्र अंकित है, तो ऐसा माना गया कि ये लोग वृक्ष पूजा भी करते थे। तावीज धारण करते थे तो ये माना गया कि जादू टोना में विश्वास करते थे। स्वास्तिक के भी चिन्ह मिले तो उसे सूर्य पूजा के प्रतीक के तौर पर देखा गया। कई घरों में अग्निवेदियां मिली हैं, तो अग्निवेदियों के साथ यानी कि अग्नि पूजा का अनुमान लगाया जाता है, तो ये माना जाता कि भैया ये अग्नि पूजा भी करते थे। आपको जो चिन्ह मिले हैं या जो कुछ साक्ष्य मिले उनसे क्या क्या अनुमान लगाए गए। जैसे ताबीज प्राप्त हुआ तो बोला गया भाई भूत प्रेत से बचने के लिए ताबीज पहना करते थे indusvalley के लोग। बैल, तो बैल भैया शिव का वाहन है। स्वास्तिक सूर्य की पूजा करते थे। बकरा बलि के लिए उपयोग करते थे। श्रृंग, तो ये शिव का रूप दिखाया गया। युगल समाधान तो सती प्रथा के प्रमाण मान लिए। भैंसा तो देवता के शत्रुओं पर विजय मानी गई। मूर्ति पूजा का अगर आरंभ की बात करें तो ऐसा माना जाता है कि शायद indusvalley से ही ये शुरुआत होती है मूर्ति पूजा की। अलग अलग मूर्तियां बनी यहाँ पर, मूर्तियां प्राप्त भी हुई हैं। सिंधु सभ्यता से मंदिर के कोई साक्ष्य अब तक तो कहीं भी ऐसा किसी साइड से कोई एविडेंस नहीं मिला कि यहाँ मंदिर था, मंदिर के कोई साक्ष्य नहीं।
अब धार्मिक जीवन के बाद बात करेंगे राजनीतिक जीवन। इसको लेकर के विद्वानों के कई अलग अलग मत हैं। ज्यादातर तो लोग ये मानते हैं कि व्यापार की ओर ज्यादा इनका ध्यान था, तो ये व्यापारिक वर्ग के ही लोग रहे होंगे, बड़े वर्ग के लोग रहे होंगे। लेकिन फिर भी अलग अलग विद्वानों ने अपने अलग अलग मत दिए। जैसे हंटर ने कहा कि मोहनजोदड़ो का जो शासन है राजतंत्रात्मक ना हो के जनतंत्रात्मक था, यानी कि राजशाही नहीं चलती थी, पब्लिक का ही तंत्र था वहां पर, यह हंटर ने कहा है। व्हीलर ने क्या कहा, मार्टिमर व्हीलर, इन्होंने कहा मध्यम वर्गीय जनतंत्रात्मक शासन, उसमें धर्म की महत्ता थी, यानी कि धर्म की जो है वो महत्ता थी। स्टुअर्ट पिगट ने कहा पुरोहितों का शासन, वैसे तो धर्म की महत्ता नहीं थी, ये ज्यादा करेक्ट होना चाहिए। अर्नेस्ट मैके ने कहा प्रतिनिधि शासन हुआ करता था। अधिकतर ज्यादातर लोगों का जो मत है वो ये है कि व्यापारियों का शासन था, क्योंकि शहरी सभ्यता, व्यापार करने में इनकी रुचि। सिंधु सभ्यता से कृषि, पशुपालन, व्यापार, वाणिज्य के साक्ष्य मिले हैं। तो राजनीतिक जीवन के कई अलग अलग मत हैं। कुछ लोग कह रहे हैं कि राजतंत्रात्मक नहीं था, जनतंत्रात्मक। व्हीलर ने कहा कि भैया ये जनतंत्रात्मक शासन था लेकिन मध्यम वर्गीय। स्टुअर्ट पिगट कह रहे पुरोहितों का शासन था, और अर्नेस्ट मैके कह रहे प्रतिनिधि शासन। अब बात करते हैं आर्थिक स्थिति, तो आर्थिक स्थिति में सबसे पहले चर्चा करते हैं कृषि की। तो कपास के बारे में जो सबसे पहले पता चला वो Indus Valley Civilization से ही पता चला है कि कपास की खेती सबसे पहले यहाँ होती थी। चावल के उत्पादन के साक्ष्य कहीं से प्राप्त हुए तो लोथल और रंगपुर से हुए हैं, सिंधु घाटी सभ्यता स्थलों से। कालीबंगा से जुते हुए खेत के प्रमाण मिले हैं। सिंधु सभ्यता के लोग नौ प्रकार की फसलों की पहचान रखते थे। कौन कौन फसलें थी? चावल, गेहूं, जौ, खजूर, तरबूज, मटर, राई, तिल, कपास। तो मुख्यतः ये नौ और भी हो सकते हैं, लेकिन प्रमुखतः नौ की जानकारी थी। बनावली से मिट्टी से बना हुआ खिलौना के हल मिला है, तो खेती करते थी, तो ऐसा माना जाता है उस समय वो शायद लकड़ी का हल प्रयोग करते हों, लकड़ी के हलों का प्रयोग करते थे। और ये क्या करते थे, जब बाढ़ आ जाती थी तो बाढ़ जब उतरती थी तो नवंबर के महीने में बीज बो देते थे, और जब अगली बाढ़ के आने से पहले पहले अप्रैल के महीने में ये गेहूं और जौ की फसल को काट लिया करते थे। तो कृषि में कपास का उत्पादन प्रोडक्शन Indus Valley से ही प्रारंभ होता है। पशुपालन की बात करें तो वहां पर बंदर, कुत्ता, बिल्ली, घोड़े, है ना, इन सब के चित्र पहले से मिले ही हैं। तो ये लोग गाय, बैल, भैंस, बकरी, भेड़, सुअर, कुत्ता, घोड़ा, बंदर, भालू, बाघ, बिल्ली, गेंडा, खरगोश, हाथी, गधे, ऊंट, इन सबसे ये लोग परिचित थे। हड़प्पा से शंख पर बना हुआ बैल मिला, यानी कि शंख का बैल। बंदर का चित्र मोहनजोदड़ो से और घोड़े का अस्तित्व के भी साक्ष्य वहां से प्राप्त हुए। लोथल से हाथी दांत के साक्ष्य मिले। चन्हूदड़ो से बिल्ली का पीछा करते हुए कुत्ते के पंजों के निशान मिले हैं। रोपड़ से मानव के साथ कुत्ते को दफनाने के साक्ष्य मिले। और माना जाता है कि गुजरात के जो लोग थे वो हाथी पालते थे, जो गुजरात के निवासी थे उस समय। शिल्प और तकनीकी ज्ञान की बात करें तो जैसा आप जानते हैं कि ये कांस्य युगीन सभ्यता थी, तो कांसे का उपयोग था, बट कांसे के साथ साथ यहाँ पर तांबे के भी बहुतायत में आपको जो है उपकरण प्राप्त होंगे। सोना भी करते थे प्रयोग, चांदी भी प्रयोग करते थे, बहुत सारी चीज़ें करते थे। तो कांस्य युगीन सभ्यता थी, कांसे के औजार हथियार मिले हैं। कुम्हार के चाक का बहुत ज़्यादा प्रचलन था क्योंकि मट्टी का उपयोग था, तो कुम्हार का चाक, मृद भांडों को चिकना और चमकीले जो मिट्टी के पात्र होते थे उन्हें पका करके बनाते थे तो चिकने होते तो चमकीले होते थे। लेकिन इनका कलर जब पूछा जाता है तो लाल और गुलाबी रंग के थे, और इस पर अगर लिखा जाता था, जो चित्र बनाए जाते थे चित्रकारी, वो काले रंग से होती थी मृद भांडों पर। पोत निर्माण, नावों द्वारा समुद्री व्यापार होने की पुष्टि मिलती क्योंकि लोथल में एक गोदीबाड़ा मिला, डॉकयार्ड जहां पर नाव खड़ी हो सकती। दूसरा, यहाँ पर जो है बुने हुए सूती कपड़े के एक टुकड़ा मिला है, कई वस्त्रों पर कपड़े की छाप भी पता चली, और कताई के लिए ये तकलियों का प्रयोग करते थे, तो कताई भी करते थे कपड़े की जो धागा उसके लिए कताई करते थे तो तकलियों का उपयोग करते थे। कपास था पहले से। माप तौल की अगर बात करें तो जाहिर सी बात है जब व्यापार होता था तो माप तौल का तो कुछ तो होगा साधन। तो indusvalley वाले हाथी दांत का पैमाना इस्तेमाल करते थे और मोहनजोदड़ो से सीप और लोथल से हाथी दांत का पैमाना प्राप्त हुआ। सूरकोटदा से तराजू के साक्ष्य मिले, कई जगह कुछ डंडे मिले हैं धातु के, तो वहां पर जो है कुछ निशान बनाए गए, हाथी दांत के भी डंडे मिले हैं, तो उन डंडों पर कुछ निशान बने तो उससे माना जा रहा है उनसे भूमि की नाप ये करते होंगे या किसी वस्तु की। तौल की इकाई संभवतः सोलह के रेशियो में चलती थी। जैसे हम लोग तो अभी देखें तो दस का रेशियो बना लेते हैं कि दस ग्राम है, पाँच का रेशियो बनाते हैं, पाँच ग्राम, फिर दस है ना, पचास ग्राम, सौ ग्राम, तो रेशियो है। उसी तरह से ये सोलह का रेशियो में चलता था, sixteen, sixty four, one sixty, three thirty two, तो बाट का ही रूप। तो कई जगह से डाइस मिले हैं वहाँ पर। मनके और जवाहरात की बहुत सी वस्तुएं पाई गई हैं। बाट के आकार की बात करें तो घनाकार, वर्तुलाकार, बेलनाकार, शंखवाकार, कई अलग अलग शेप के बाट हुआ करते थे। अब बात करते हैं मोहरों की, तो अगर indusvalley सभ्यता में सबसे ज़्यादा मोहरें कहीं से प्राप्त हुई हैं तो वो जगह है हड़प्पा। सबसे ज़्यादा मोहरें मिली हैं हड़प्पा से। लोथल और देसलपुर में चांद तांबे की बनी हुई मोहरें मिली हैं। मोहरों का सर्वाधिक प्रयोग अगर सबसे ज़्यादा मोहरें बनी हैं तो सैलखड़ी से बनी है। मोहनजोदड़ो लोथल से नाव की आकृति छपी हुई है मोहर पर। सैंधव जो मोहरें थी, सैंधव सभ्यता की जो मोहरें थी वो ज़्यादातर वर्गाकार या चौकोर। अब जैसे साइज पूछा जाएगा तो आप बताएंगे वर्गाकार या चौकोर। लेकिन एक जगह बटन के शेप की मोहर मिली है, कहाँ से? लोथल से। और लोथल तो गोदीवाड़ा सा, दूसरे इलाकों की भी मोहरें वहाँ पर मिली हैं और मेसोपोटामिया से भी ये मोहरें मिली हैं। अब बात करते हैं वहाँ के ट्रेड की, यानी कि व्यापार की। प्रमुख तौर से अगर व्यापार की बात करें तो सूती वस्त्र पर आधारित था इनका व्यापार, और चांदी के भी सबसे पुराने एविडेंस मिले हैं। करते कहाँ से थे व्यापार?
तो Indus Valley Civilization और मेसोपोटामिया के बीच में जो स्थल था दिलमुन और माकन, ये जो केंद्र थे फारस की खाड़ी के पास, दिलमुन और माकन, यहाँ पर ये लोग व्यापार करा करते थे। उधर से मेसोपोटामिया, इधर से सिंधु घाटी सभ्यता के लोग। तो सिंधु घाटी सभ्यता का नाम वहां पर क्या, मेसोपोटामिया या अभिलेखों में क्या कहा गया, मेलुहा। तो मेलुहा बोलते थे ये मेसोपोटामिया के लोग। और दो केंद्र थे इनके बीच, दिलमुन और माकन। जो सारगोन का सुमेरियन अभिलेख है उसमें दिलमुन को उगते हुए सूरज का देश भी कहा गया। मेसोपोटामिया से व्यापार जल के मार्ग से और थल के मार्ग दोनों तरह से ये लोग करते थे। बहुत सी मोहरों पर मेसोपोटामिया से प्राप्त हुई हैं तो उससे पता चलता आपस में ये व्यापार किया करते थे। और चांदी के सबसे पुराने साक्ष्य यहीं से प्राप्त हुए। अब भाई व्यापार करते थे तो कच्चा माल भी मंगाते होंगे, तो कहाँ से क्या आयात करते थे indusvalley के लोग? तो चांदी, चांदी ये लोग ईरान और अफगानिस्तान से। लाजवर्त क्या होता है, ये नीले रंग का होता है स्टोन, तो अफगानिस्तान से। टिन अफगानिस्तान और ईरान से। तांबा राजस्थान में जगह है खेतड़ी वहां से, और बलूचिस्तान और ओमान से। सैलखड़ी सबसे ज़्यादा मोहरें इसी की बनी है, ये बलूचिस्तान, राजस्थान और गुजरात। सोना अफगानिस्तान, फारस, दक्षिण भारत। नीलमणि महाराष्ट्र, दक्षिण भारत। हरितमणि दक्षिण एशिया। शंख और कौड़ियाँ कहाँ से मंगाते थे? सौराष्ट्र और दक्षिणी भारत से। सीसा कहाँ से? ईरान, राजस्थान, अफगानिस्तान और दक्षिण भारत। हालांकि यहाँ पर जो है कांसे के सीके, वो सीसे के प्रमाण प्राप्त हुए हैं। प्रतिमाओं की अगर बात करें तो बहुत सारी मूर्तियां मिली हैं, कुत्ते की भी मिली हैं, है ना, पुजारी की मिली है, नर्तकी की मूर्ति मिली है, हल मिला है, तो बहुत सारी मिले, इक्का गाड़ी। तो कांसे की नर्तकी की मूर्ति सबसे बेस्ट मूर्ति बताई जाती है। जो ये जो मूर्ति है ये 4.5 सेंटीमीटर लंबी है और पूरी तरह से नग्न मूर्ति है, लेकिन इसके गले में हार है और पूरी तरह से नग्न है। ये लुप्त मोम पद्धति पर आधारित थी। उस दौर की जो वैक्स जो कॉन्सेप्ट था मूर्ति बनाने का, तो उस पर आधारित था, उसको लुप्त मोम पद्धति कहा जा रहा है। मोहनजोदड़ो से दो तांबे की मानव मूर्ति, भैंसा व भेड़ की कांसे की मूर्ति भी मिली है। कहाँ से? मोहनजोदड़ो। हड़प्पा और चन्हूदड़ो से बैलगाड़ी और इक्का गाड़ी प्राप्त हुई है। दैमाबाद से तांबे का रथ मिला। कहाँ से? दैमाबाद से तांबे का रथ। अब अगर लिपि की बात करें, इतनी सारी मोहरें मिली हैं, है ना, तो कुछ ना कुछ लिखा ही होगा लिपि। तो लिपि के बारे में सबसे पहले अलेक्जेंडर कनिंघम ने अपना मत दिया। उन्होंने कहा भाई ये जो इसकी जो लिपि है वो ब्राह्मी लिपि है। सबसे पहले उन्होंने कहा कि सिंधु लिपि का संबंध ब्राह्मी लिपि से संबंधित है, लेकिन 1925 में इस लिपि को पढ़ने का प्रयास किया एल ए वेडल। तो एल ए वेडल ने सबसे पहले इस लिपि को पढ़ने का प्रयास किया। तो इस लिपि के बारे में कहा जाता है कि इसकी जो पहली लाइन है वो बाएं से दाएं, उसके बाद दूसरी लाइन वो दाएं से बाएं, तो इसीलिए इसको क्या कह देते हैं, इसको बेस्ट्रोफेडेन, बेस्ट्रोफेडेन या फिर गौमूत्र का लिपि कहा जाता है, क्योंकि जैसे गाय की पेशाब होती है तो ऐसे ऐसे चलती है, ऐसे तो होगी नहीं कि गाय पेशाब करेगी सीधी चल जाए, है ऐसे नहीं, तो इसीलिए गौमूत्रिका लिपि बोल सकते हैं या फिर बस्ट्रोफेडन लिपि के तौर पर भी इसको जाना जाता है।
तो अब तक कितने चिन्ह इन्होंने खोज लिए हैं? तो बेसिकली इन्होंने जो कलेक्ट किया है वो चार हज़ार नमूने ऐसे प्राप्त किए हैं अलग अलग लिपि में अलग अलग तरह के चिन्ह, और चित्रात्मक लिपि है ये मूलतः। इसमें सबसे ज़्यादा शेप यू के आकार की और मछली के आकार की है ना, ये मछली के आकार की ऐसी शेप सर्वाधिक यहाँ से मिली और यू के आकार की कहीं ऐसा बना हुआ मिल गया यू के आकार की, तो ये जहाँ था। और एक नगर है धौलावीरा, वहाँ तो ऐसा लगता है कि जैसे एंट्री गेट पर कोई सूचना पट लगा था और सबसे बड़े लिखावट के तौर पर सबसे बड़े नमूने यहीं से प्राप्त हुए हैं हड़प्पाई लिपि के। अभी तक पूरी लिपि को है ना पढ़ा नहीं जा पाया, अभी तक इसको पढ़ नहीं पाया। अगर ये पढ़ लिया, इसको डिकोड कर लिया तो बहुत सारी नई चीज़ें और जुड़ सकती हैं। अब बात करते हैं इसके चैप्टर के अंत में कि आखिरकार इसके पतन के क्या कारण थे, क्या लोग मानते हैं, क्या क्या विद्वानों ने माना कि इसके पतन के कारण क्या हैं। तो गार्डन चाइल्ड और व्हीलर, इनका मानना था कि बाहरी आक्रमण हुए और विशेष तौर से आर्यों के आक्रमण से यह सभ्यता जो है वो समाप्त हो गई। जॉन मार्शल ने और भी मत दिए, जैसे उन्होंने कहा था कि प्रशासनिक शिथिलता थी। उसके अलावा अर्नेस्ट मैके और एस आर राव, इन्होंने कहा बाढ़ की वजह से ये सभ्यता जो है पतन के कगार पे आ गई, ये पतन हो गया। और एल स्टीन और अमलानंद घोष, इन्होंने कहा कि क्लाइमेट चेंज की वजह, देखिए क्लाइमेट चेंज भी बड़ा फैक्टर है, तो जलवायु परिवर्तन की वजह से ऐसा हुआ। एम आर साहनी और जॉर्ज एफ डेल्स, इन्होंने कहा भूतात्विक परिवर्तन रहा है ना, भूतात्विक जल प्लावन की वजह से भी ऐसा हो सकता है। और के you are Kennedy, इन्होंने कहा कि महामारी की वजह से ये सभ्यता समाप्त हो गई। तो ये हम लोगों ने तीन भागों में Indus Valley Civilization को कंप्लीट कर लिया। उम्मीद है आपको ये क्लास जरूर समझ आई होगी। यदि आपको ये क्लास समझ आती है तो कमेंट जरूर करें, इससे हमें पता चलेगा कि हम आपके लिए और भी दूसरे वीडियोस लेकर के आए और भी टॉपिक्स के आपको वीडियोस दें। अगर आपको क्लास समझ आती है तो वीडियो को लाइक करिएगा, कमेंट करिएगा और अपने साथियों के साथ शेयर करना ना भूलें। तो मिलते हैं अगली एक और बेहतरीन क्लास के साथ अगली क्लास में। Thank you.